सभी को नमस्कार भाई, कैसे हो सभी लोग? उम्मीद करता हूँ कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। सबसे पहले तो आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद भाई, आप लोगों ने मुझे इतना प्यार दिया कि आज मैं इस मुकाम पर हूँ और वो सिर्फ़ और सिर्फ आप लोगों की वजह से हूँ, आप जैसे भाइयों की वजह से हूँ जिन्होंने मुझे इस छोटे से बच्चे को इतना अधिक प्यार दिया। भाई आज से पढ़ाते हुए मुझे लगभग तीन साल हो गए हैं ऑनलाइन के अंदर, ऑफलाइन में पढ़ाते हुए भी लगभग मुझे तीन साल हो गए हैं। ऑनलाइन से शुरू किया था, एकमात्र ऐसा टीचर हूँ जिसने ऑनलाइन से शुरू किया था, उसके बाद ऑफलाइन में गया था। सबसे पहली शुरुआत मेरी ऑनलाइन की थी। ऑनलाइन और ऑफलाइन के साथ साथ मैंने पूरे हिंदुस्तान में दिल्ली उत्तम नगर के ऑफलाइन और ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर मैंने पढ़ाया। उसके बाद मैंने राजस्थान में पढ़ाया और उसके बाद हरियाणा के अलग अलग प्लेटफॉर्म पर मैंने पढ़ाया। जहाँ भी गया, जिस भी प्लेटफॉर्म पर पढ़ाया, सभी जगह सभी बच्चों ने बहुत अधिक प्यार दिया। इस सभी के लिए, इस इतने प्यार के लिए आप सभी का तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद और आप सभी का शुक्रगुजार हूँ कि आप लोगों ने मुझे इस मुकाम पर पहुँचाया। और जहाँ भी जिस भी सब्जेक्ट के लिए मैं गया, आप लोगों ने मुझे जितनी मेरी उम्मीद सी, उम्मीद से दुगना, उम्मीद से दोगुना आप लोगों ने मुझे प्यार दिया। इस सभी के लिए आप सभी का हाथ जोड़ के बहुत बहुत दिल से आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ। अब देखिए भाई क्या हुआ, मैं आज आप लोगों के सामने जो आया हूँ वो थोड़ी सी एक दो बातें हैं जो मेरे दिल में काफ़ी लंबे समय से चल रही थी। क्या हुआ, मैंने 2017 में जब पढ़ाना शुरू किया, ऑनलाइन मैंने प्लेटफॉर्म पर पढ़ाना शुरू किया। एक प्लेटफॉर्म पर इत्तू सा होता था मैं, बहुत छोटा सा बच्चा होता था, तब मैंने पढ़ाना शुरू किया। उसके बाद धीरे धीरे नए प्लेटफॉर्म आते गए, पुराने प्लेटफॉर्म में छूटते गए। अब भी ये चीज़ें चल रही है, कुछ एक नई चीज़ें आ रही हैं, पुरानी चीज़ें जो पीछे जा रही है। अभी इन सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए और इन सारी चीज़ों पर जब मैं पिछले काफ़ी समय से एक बात पे विचार कर रहा था कि जितने भी भाई मेरे से पढ़े हैं या जो भी मुझे मिले हैं, वो लोग जो पुराने प्लेटफॉर्म थे वहाँ पर मुझसे पढ़े हैं, फिर वो चाहे ऑनलाइन हो या ऑफलाइन हो। अब धीरे धीरे क्या है, उन लोगों से कनेक्टिविटी जो है ना वो छूटती चली गई। सारे लोग धीरे धीरे नई चीज़ें आती गई, पुराने लोग छूटते चले गए। कुछ अच्छे थे, कुछ बुरे थे, ठीक है। मैं तो ये कहूँगा सारे के सारे अच्छे थे। बुरे लोग भी अगर आपको लाइफ में मिलते हैं, ज़िंदगी में मिलते हैं, तो वो भी आपको कुछ ना कुछ नई चीज़ सिखा करके जाते हैं जो आपके जीवन में बड़ी काम हो, काम आती है। तो इसीलिए मैं आप सभी से गुजारिश भी करूँगा कि कभी किसी को बुरा मत कहो। अगर कोई आपके साथ बुरा करता भी है तो वो भी आपके लिए कहीं ना कहीं अच्छा साबित होगा, कहीं ना कहीं अच्छा सिद्ध होगा, ठीक है जी। फिर मैंने इन सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए मैंने सोचा कि क्यों ना यार एक ऐसा प्लेटफॉर्म बनाया जाए जहाँ पर मैं मेरे दोस्तों के साथ, मेरे भाइयों के साथ, मेरी बहनों के साथ, जो भी मेरे, आप सभी लोग मेरे दोस्त हो सर, इतना बड़ा हूँ नहीं कि मैं आप मुझे टीचर कहो और मैं आपको स्टूडेंट कहूँ, इतनी उम्र भी नहीं हुई है और इतना मेरी औकात भी नहीं है सर कि मैं आपको क्योंकि बहुत सारे ऐसे बच्चों को मैंने पढ़ाया है, टीचिंग एग्ज़ाम मैंने पढ़ाए हैं। टीचिंग एग्ज़ाम में मैंने एस टेट से शुरुआत की थी 2017 में, उसके बाद एस टेट का एक बैच लिया था मैंने, उसके बाद मैंने सी टेट को पढ़ाया। सी टेट के बाद अभी मेरे रीट के भी बैच आ रहे हैं, रीट को मैंने पढ़ाया और रीट के बाद मैंने आरपीएससी को भी पढ़ाया था, ठीक है। आरपीएससी फर्स्ट ग्रेड का जो एग्ज़ाम हुआ था राजस्थान में, उनको पढ़ाया। तो इन लोगों के सामने जो आरपीएससी, रीट, सी टेट, एस टेट दे रहे हैं बच्चे, तो इनके सामने तो भाई मैं छोटा हूँ, <laughs> इनके बच्चों के समान हूँ, तो मैं इतन ऐसा तो हूँ नहीं कि आपको बच्चे बोलूँ। आप में से बहुत सारे लोग होंगे जो मेरे से उम्र में भी बड़े होंगे, तजुर्बे में भी बहुत सारे लोग मेरे से बड़े हैं, तो भाई मैं इतना बड़ा टीचर तो हूँ नहीं, इतना बड़ा अध्यापक तो हूँ नहीं, ठीक है। जैसा भी हूँ, जैसा भी अपने अंदर ज्ञान है, हमेशा कोशिश करता हूँ आप लोगों से सीखता हूँ, कुछ एक किताबें पढ़ता हूँ, तो जितना भी ज्ञान है कोशिश करता हूँ कि उसको समय समय के साथ इम्प्रूवमेंट किया जाए, समय समय के साथ उसमें कुछ सुधार किए जाए। जब छोटा था, मतलब छोटा का मतलब है जब तीन साल पहले पढ़ाना स्टार्ट किया था, तब मेरी राइटिंग भी इतनी अच्छी नहीं थी कि मैं एस टेट को इतना अच्छे से लिख सकूँ। मैं एस टेट को ना ऐसे लिख देता था, ठीक है, ये पता नहीं पावर में चला जाता था, मैथ में ऐसे होता है ना। तो आज काफ़ी सारा सुधार हुआ है और ये सारा का सारा सुधार जो हुआ है वो सिर्फ़ और सिर्फ आप लोगों के प्यार की बदौलत हुआ है, आप लोगों के प्यार की वजह से हुआ है। तो फिर मैंने सोचा यार एक ऐसा प्लेटफॉर्म बनाया जाए जहाँ पर हम सारे दोस्त जो एक जगह पे मिल सकें, आपकी जॉब लग जाएगी, उसके बाद भी हम बहुत सारी बातें करते रहेंगे। तो ये जो प्लेटफॉर्म मैंने बनाया है Mandeep Godara Sir के नाम से यूट्यूब पर जो चैनल है मेरा, ठीक है, मेरा तो क्या है भाई हमारा सबका है, ठीक है। जो आपको आप यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को भाई सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है, ठीक लगे तो, है ना। और, और क्या है सर, मैंने एक Facebook page भी बनाया है Mandeep Godara Sir के नाम से ही, जो आप लोग यहाँ पर साइड में देख रहे होंगे, इस तरह का आइकॉन मिलेगा। डिस्क्रिप्शन में उन सभी का लिंक भी डल जाएगा। Facebook page के साथ टेलीग्राम भी एक चैनल बनाया है, वो भी Mandeep Godara Sir के नाम से ही है। और इसके साथ साथ बच्चे जो हमारा क्या है, क्या बोलते हैं उसको, क्या चलाते हो तुम यार, वो Instagram, Instagram पर भी आपको मिलेगा। Instagram, Instagram पे भी आपको Mandeep Godara ऑफिशियल के नाम से मेरी आईडी मिलेगी, जो बच्चे मेरे से पढ़ते हैं वो जानते हैं। तो ये जो सारी की सारी चीज़ें प्लेटफॉर्म वगैरह हमने बनाए, देखिए भाई वो पहले भी बता चुका हूँ, मैं इतना बड़ा टीचर तो हूँ नहीं, ठीक है, ठीक हूँ भाई, छोटा हूँ, काम चल रहा है अपना। कोशिश करता हूँ कि जो बच्चा मेरे से पढ़ने आए, जो भाई मेरे से पढ़ने आए, मैं उसको अपना एक जितना ज्ञान मेरे अंदर है उससे ज़्यादा ही देने की कोशिश करता हूँ। भाई देखिए कोई भी व्यक्ति है पूरे पृथ्वी के ऊपर कोई व्यक्ति हंड्रेड परसेंट नहीं हो सकता भाई, ये बात सच्चाई है। तो हंड्रेड परसेंट तो मैं हूँ नहीं, लेकिन जितना भी हूँ जैसा भी हूँ आप लोगों के सामने हूँ। अब क्या हुआ भाई देखिए, मेन बात क्या थी, बहुत सारे पेड कोर्सेज मेरे चल रहे हैं, क्योंकि अभी कोविड नाइन्टीन के चक्कर में ऑफलाइन कोचिंग तो बंद है। तो अलग अलग प्लेटफॉर्म पर हरियाणा और राजस्थान में मेरे रीट के, राजस्थान पुलिस के, पटवार के और हरियाणा में बात करें तो एचएसएससी के, एसटेट के, दिल्ली पुलिस के बहुत सारे मेरे पेड बैचेज चल रहे हैं अलग अलग प्लेटफॉर्म पर। तो इसका मतलब ये नहीं कि मेरे वो पेड बैचेज बंद हो जाएंगे या मैं उन लोगों के साथ काम नहीं करूँगा। मेरे सभी के साथ व्यक्तिगत जो रिलेशन है, व्यक्तिगत जो संबंध है, वो बहुत अच्छे हैं सर। और मैं सभी लोगों के साथ चाहता हूं कि मैं जिस हिसाब से काम कर रहा हूं, मैं उसी तरीके से उसी लय में काम करता रहूं। ये मैंने YouTube channel अलग बना लिया तो इसका कोई कतई मतलब ये नहीं है सर कि मैं अपना कोई अलग से कोई सिस्टम कर रहा हूँ, मैं अपना अलग से वो बना रहा हूँ, ऐसा कुछ नहीं है मेरे भाई। जब क्या है देखिए, इसका मेन पर्पस देखिए क्या था, एक तो ये था कि हम लोग, मैं आप लोगों के साथ कनेक्ट रहूं, आप लोग मेरे साथ कनेक्ट रहें, हम लोग आपस में जुड़े रहें। दूसरा क्या था, बच्चों के डाउट बड़े होते थे, है ना, क्योंकि आप सभी को पता है पेड बैच में इतने सारे बच्चे होते हैं तो हर एक का डाउट लेना पॉसिबल नहीं होता। तो ये जो चैनल है YouTube channel, यहाँ पर मैं एक डेली की क्लास अभी से ही, मैं आज रात से ही रिकॉर्डेड करना स्टार्ट कर दूंगा, ठीक है। अभी रिकॉर्डेड क्लास मिलेगी बच्चे, क्योंकि क्या है ना कि यूट्यूब की कुछ पॉलिसी होती है शायद लाइव के लिए, अभी लाइव क्लास नहीं हो पाएगी क्योंकि लाइव के लिए कुछ एक पॉलिसी होती है, कुछ एक सब्सक्राइबर काउंट होते हैं, अगर इतने सब्सक्राइबर आपके हैं तो आप लाइव कर सकते हो, वो चीज़ें हैं। जब लाइव का मुझे अलाउ हो जाएगा यूट्यूब की तरफ से, तब मैं क्लासेस लाइव कर दूंगा, अपने जो डाउट सेशन है वो हम लाइव कर देंगे, ठीक है बच्चे। अब प्रैक्टिस सेट और लाइव सेशन हम लोग रखेंगे, जिसके अंदर मैं आपको जितने भी एग्जाम की तैयारी करवा रहा हूं, जो मेरे पेड बैच में बच्चे पढ़ रहे हैं, वो आपके कमेंट के अकॉर्डिंग, अगर आप कहते हो कि सर एचएसएससी के बच्चे, आप कहते हो कि सर एचएसएससी के आप प्रैक्टिस सेट लेके आओ, तो भैया वो मैं ले आऊँगा। आप कहते हो कि सर नहीं रीट के भी लेके आओ, तो वो भी मैं कोशिश करूँगा। कुछ बच्चे सीटेट के भी है, कुछ बच्चे राजस्थान पुलिस के भी है, तो वो सारे के सारे बच्चे भाई मेरे साथ जुड़े हुए हैं और सभी मेरे लिए सभी बच्चे एक समान हैं, फिर वो चाहे एचएसएससी का हो, दिल्ली पुलिस का हो। और जो बच्चे पेड बैच में नहीं जुड़े हुए, वैसे भी मेरे से देखिए फेसबुक पे बहुत सारे लोग जुड़े हुए हैं, Instagram वगैरह पे, और जो अदर अदर प्लेटफॉर्म पे मैंने पढ़ाया था यूट्यूब वगैरह पे। और आपको बताऊं भाई, हिंदुस्तान की सबसे बड़ी जो लर्निंग प्लेटफॉर्म है, वहाँ पर भी मैंने आरपीएससी के लाइव बैचेज़ लिए हैं, ठीक है। नाम यहाँ पर लेना उचित नहीं होगा, आप सभी लोग जानते हैं भली भांति, जो बच्चे मेरे से आरपीएससी में वहाँ पढ़े थे, ठीक है सर। तो ये चीज़ थी। हाँ, एक चीज़ मैं आज ही, मैं शाम को ही मेरे दिमाग में एक बात आई कि सर जो बच्चे रीट वगैरह की तैयारी कर रहे हैं, जो बच्चे टीचिंग एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, जो मेरे साथी मेरे दोस्त, उनके लिए जी टीचिंग की जो पैडागोजी होती है और उसके अंदर जो टीचिंग मेथड होते हैं, टीचिंग मेथड मैंने देखा यूट्यूब के ऊपर कहीं भी टीचिंग मेथड की कोई अच्छी क्लास नहीं मिली मुझे, ठीक है। अपने तरफ से तो अच्छी बनाई थी, देखिए टीचर कोई बुरा नहीं होता भाई, ठीक है, टीचर कोई बुरा, लेकिन एक पैटर्न में नहीं थी। तो मैं टीचिंग मेथड की पूरे का पूरा टीचिंग मेथड आपको साइंस का फ्री पढ़ाऊंगा भाई। जो बच्चे रीट सी टेट वगैरह की तैयारी कर रहे हैं उनको बता रहा हूँ मैं, ठीक है, उनके लिए है ये स्पेशली एच दिल्ली पुलिस उनके लिए नहीं है। उनके लिए मैं प्रैक्टिस सेट लेके आऊँगा, क्योंकि प्रैक्टिस सेट से ही हम लोगों की तैयारी अच्छे से होती रहती है, ठीक है। हाँ, टीचिंग मेथड के प्रैक्टिस सेट और टीचिंग मेथड सारे के सारे मैं यूट्यूब पे फ्री पढ़ाऊँगा भाई, ठीक है। इस पर कोई किसी का कोई नहीं है, ठीक है। जो रीट और सी टेट वाले बच्चे हैं, जिन्होंने जो मेरे से पढ़े हुए हैं या कहीं कभी भी पढ़े हैं, आरपीएससी वाले बच्चे काफ़ी रीट दे रहे हैं, तो उनके लिए भाई टीचिंग मेथड की क्लासेस जो है मैं कोशिश करूंगा अभी दो चार दिन से ही आपको दस तारीख से लगभग मैं कंटिन्यू कर दूंगा टीचिंग मेथड को। दस अगस्त चल रहा है ना भाई अपना, ये अगस्त से, दस अगस्त से मैं टीचिंग मेथड जो है साइंस के वो मैं स्टार्ट कर दूंगा। और इनसे रिलेटेड जितने भी है वो चीज़ें ईवीएस के होते हैं, ईवीएस भी भाई मैं देखिए साइंस का जो भी पोर्शन होता है वो सारा का सारा मैं पढ़ाता हूँ, ठीक है। और रही बात भाई एक साइंस स्पेशल बैच की बच्चे डिमांड कर रहे थे, तो साइंस बैच आएगा मेरा, एक साइंस स्पेशल बैच आएगा जिसके अंदर आपको फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो, ईवीएस सारे के सारे साइंस के जितने भी चैप्टर है, जितने भी आपके साइंस के कंसेप्ट है, सारी की सारी चीज़ें पूरे सभी कोर्सेज के लिए मैं कंप्लीट एक साइंस का बैच, स्पेशल साइंस का बैच, और ये सारे के सारे सब्जेक्ट भाई आपको <laughs> आपका भाई ही पढ़ाएगा, मैं ही पढ़ाऊँगा, ठीक है। ये सर सुर तो बच्चे वैसे मैंने ना पहले स्टार्टिंग में मेरे को ये सर कहलाने में भी बड़ी शर्म सी महसूस होती थी यार, इतने जो मेरे से उम्र में भी बड़े बड़े वो मुझे सर कह रहे हैं, लेकिन अब धीरे धीरे आदत पड़ गई है। कोई बात नहीं सर, हो जाता है चीज़ें, है ना। अगर <laughs> कोई गलती हो गई हो, कोई गलत बोल दिया हो किसी को कभी भी पेड बैच में या कहीं भी कोई बच्चा मेरे से पढ़ रहा हो या वैसे भी कोई किसी को, तो भाई हम हाथ जोड़ के माफ़ी चाहता हूँ, आपका छोटा भाई हूँ, माफ़ कर देना भाई, ठीक है। गलतियाँ होती है, गलतियाँ सुधारेंगे, और भी पीछे गलतियाँ हुई है, बहुत सारी गलतियाँ होती है लाइफ के अंदर। इंसान एक इंसान है भाई, इंसान से गलती हमेशा होती है, आपसे भी होती होगी, मेरे से भी होती है। तो आप लोगों के सजेशन से, आप लोगों की राय से, आप लोगों के सुझाव से हमेशा कोशिश करूंगा मैं गलतियों को सुधारूं और आगे गलतियां ना करूं, क्योंकि भाई बच्चा हूं, ठीक है, बच्चे गलतियां करते हैं और मैं भी करूंगा भाई, ठीक है ना। ये मेरा जन्म, ये मेरा क्या कहते हैं वो उसको मौलिक कर्तव्य बोलते हैं ना पॉलिटी में, है, ठीक है, कर्तव्य बोलते हैं, क्या बोलते हैं वो जो अधिकार अधिकुर बोलते हैं यार सर, वो होता है जो मुझे नहीं पता उस चीज़ का, पॉलिटी ज़्यादा नहीं आती मेरे को। <laughs> वैसे यूट्यूब पे क्लास मिल जाएगी अपनी पॉलिटी की भी, ठीक है। तो ये चीज़ें थी सर, इन्हीं चीज़ों के लिए मैं आज आप लोगों के सामने आया था। और ये जो YouTube channel है इससे मैं अभी रेगुलर एक तो टीचिंग मेथड स्टार्ट करेंगे हम, एक प्रैक्टिस सेट स्टार्ट करेंगे। जो भी भाई बोलेगा कि सर जो आपके कमेंट आएंगे ना, उस कमेंट के हिसाब से हम आगे की क्लास की जो क्या रहेगी क्या नहीं रहेगी, वो सारी की सारी चीज़ें वो मैं कमेंट के हिसाब से ही चीज़ें जज कर पाऊँगा कि कौन सी चीज़ पहले करनी चाहिए, कौन सी चीज़ बाद में करेंगे। करेंगे सारी चीज़ करेंगे भाई। और यूट्यूब ये जो चैनल बनाया है ये अपना खुद का चैनल है साहब, किसी और दूसरे का इसके अंदर कोई इंटरफेयर नहीं है, ना किसी अदर प्लेटफॉर्म का। ये अपना खुद का ठीक है, मतलब चल रहा है, चीज़ें है, कर लेंगे हम लोग, टाइम पास कर लेंगे, ठीक है। जो भाई मेरे से जुड़े हुए हैं, जो जितना का ज्ञान है उतना तो भाई मिल बांट के हम लोग कर ही लेंगे ना कुछ ना कुछ तो। तो बस यही था, यही बातचीत हम लोग मैं करना चाहता था आपसे। और ठीक है, फिर मिलते हैं एक अगली वीडियो में। आप लोग कमेंट करके मुझे बता देना सर क्या चीज़ स्टार्ट करनी है, क्या चीज़ आप लोग मेरे से एक्सपेक्ट करते हो, क्या चीज़ चाहते हो आप लोग, <laughs> वही चीज़ स्टार्ट कर देंगे भाई आप, ठीक है। और पूरी लगन और मेहनत के साथ जो चीज़ करवाऊँगा पूरी शिद्दत के साथ करवाऊँगा भाई, ठीक है। जो भी काम होता है अपना शिद्दत के साथ होता है। जो बच्चे मेरे से पहले पढ़े हैं, ऑफलाइन ऑनलाइन कहीं भी पढ़े हैं, उन वो सभी लोग जानते हैं कि अपना जो काम होता है भाई वो पूरा शिद्दत से होता है, पूरा मेहनत और ईमानदारी के साथ। मैं हमेशा कहता हूँ स्टूडेंट्स को कि सर अपनी ईमानदारी के साथ लगे रहो, दुनिया आएगी, आपको कुछ बोलेगा, कोई कुछ बोलेगा। अभी इस वीडियो में मुझे पता है <laughs> कुछ एक दो ऐसे होंगे जो नेगेटिव कमेंट करेंगे, तो भाई सबका स्वागत है, सभी मेरे लिए पूजनीय हैं, सभी मेरे लिए आदरणीय हैं। मैं सभी के रिस्पेक्ट करता हूँ, अच्छे लोगों के भी और ख़ासकर बुरे लोगों की तो बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट करता हूँ सर, उनसे मुझे बहुत ज़्यादा सीखने को मिलता है, है ना। एक्चुअली वो जो बुरा आपके लिए बोलता है वो बुरा होता नहीं है, है ना। वो लोग वो लोग आपके अच्छे के भले की सोचते हैं, इसीलिए आपको कुछ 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 बोलते हैं ताकि आप सुधार कर सको, है ना। तो इन चीज़ों को पॉजिटिव लो, लाइफ में पॉजिटिविटी पॉजिटिविटी लेके आओ और ईमानदारी के साथ लगे रहो यार, एक ना एक दिन मुकाम ज़रूर हासिल कर लोगे। मैंने 2017 में शुरू किया था पढ़ाना, बहुत छोटा सा बच्चा होता था मैं। आ, मेरी एक स्टूडेंट थी, उसने मुझे ऑनलाइन पढ़ रही थी वो मेरे से, एक कोर्स था, तो उन्होंने मेरे लिए एक बड़ी अच्छी सी लाइन लिख के भेजी थी, वो मैं आपको कभी वीडियोस के अंदर दिखाऊंगा। ये वो एडिटिंग वेडिटिंग वाला मुझे याद नहीं रहा अभी तक, सारा सिस्टम मैं सीख रहा हूँ, जो आएगा ना तो वो मैं आपको सारा वो एक बहुत अच्छा पैराग्राफ लिखा था, छोटा सा बच्चा बुच्चा करके कुछ, बहुत अच्छा मज़ा आया सर। ऐसी ऐसी चीज़ें मुझे दिल को सुकून मिलता है ना। अब हर जगह पैसा तो नहीं होता ना सर, है ना, पैसा ही सुकून नहीं देता, हर जगह सारी चीज़ होती है सर। आपका प्यार ही मुझे इतना सुकून दे रहा है, ठीक है। पैसा वैसा तो क्या है, लाइफ में चल रहा है, ठीक है, अपना जुगाड़ चल रहा है जी, रोज़ी रोटी चल रही है, दो टाइम की रोटी मिल जाती है, ठीक है, तो कोई इशू है नहीं इस चीज़ का तो, ठीक है। बाकी इंसान करना चाहे तो सब कुछ कर सकता है सर, ये चीज़ है। और मैं आप लोगों से भी यही कह रहा हूँ भाई, आप अपनी लगन, मेहनत और ईमानदारी के साथ लगे रहो, एक दिन जॉब लो, फिर हम मिलते हैं और बड़ी बैठ के बातचीत करेंगे। और मैं ये चाहता हूँ कि हमारा जो संबंध है, हमारा जो दोस्ती का ये रिश्ता है, ये ताउम्र बना रहे जब तक मैं हूँ, जब तक आप हैं। तो इसीलिए मैंने ये प्लेटफॉर्म बनवाए थे दो तीन, ठीक है। टेलीग्राम है, एक फेसबुक है, Instagram है और यूट्यूब है। यहाँ पर हम लोग कंटिन्यूसली मिलते रहेंगे, बातचीत करते रहेंगे, ठीक है सर। और आज यूपीएससी का रिज़ल्ट भी आया था और टॉपर जो हमारे हरियाणा से था लड़का, नाम मुझे ध्यान नहीं है, उसको भी बहुत बहुत शुभकामनाएं। और जो बच्चे सेलेक्ट हुए हैं उनको भी मेरे दिल से सैल्यूट है सर उनको, ठीक है। वो आगे चलकर देश को एक अच्छी राह पर लेकर जाएंगे। आपको भी उनसे प्रेरणा लेनी चाहिए और आप भी एक अच्छे ईमानदार व्यक्ति बन करके, ईमानदार देश के नागरिक बन करके एक अच्छे अधिकारी बने, गवर्नमेंट के अच्छे अधिकारी बने और हमारे देश को प्रगति की राह पर लेकर के जाएं, जिसमें आपके भाई का जितना सहयोग हो सकेगा <laughs> आपका मैं करने के लिए तैयार हूँ। कुछ बच्चे जानते भी हैं सर जे रात को ग्यारह ग्यारह बारह बारह बजे तक बच्चों के डाउट मैसेज आते रहते हैं, क्वेश्चंस आते रहते हैं। मेरी कोशिश ये रहती है जब तक मैं नहीं सोता हर एक बच्चे का हर एक डाउट मैं कवर करता हूँ भाई। ठीक है, तो ये बातचीत थी। अब अगली वीडियो में मिलते हैं, कुछ एक और बात करते हैं, जो आपके कमेंट आएंगे, जो आपके सजेशन आएंगे, उन्हीं के ऊपर आगे बातचीत होगी, उन्हीं के दम पर आगे चीज़ें चलेगी सर। ठीक है जी, thank you so much, मिलते हैं। और कोई गलती हो गई हो तो भाई आपके छोटे भाई को माफ़ कर देना, ठीक है। Thank you so much, bye bye, take care.